करें दोस्तों हमारी चनलन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो आज आप लोगों को दिखाएंगे यह देखे हमारा समर्ज जो है चल ला है आटो से चल ला है यह देखे बराबर हमारी जो इलिडियर बिलिंग कर लही है और आप लोगों को पानी भी दिखा दे यह देखिए पानी भी निकाल रहा है और इसमें दिक्कत क्या है यह आप लोगों को बता दे इसमें दिक्कत है यह चलते चलते अपने आप बंद हो जाता है उसके बाद में फिर चलता तो अभी यहां पर हम लमसम समाय हुए हो गए हैं 2-4 मिनट अभी नहीं बंद हुआ है अभी बंद होगा तब आप लोगों को दिखाएंगे क्या बंद करता इसमें क्या दिक्कत आती है इसमें हम क्या करें जो सही हो जाए यदे आप लोग हमारा वीडियो देख रहे हैं तो देखिए यह जो दिक्कत आप लोगों को बताने चुटकियों में सही करने वाली है इसमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आती है और इसको चुटकियों में आप सही कर सकते हैं तो अभी यह बंद हो उसके बाद में आप लोगों को हम बनाने के बारे में बताएंगे आप लो को दिखाते हैं देखेगा यह क्या हरकत करता है तो दोस्तों हमने और अण plausible से इसको स्टाब कर दिए यह देखिए अण से स्टाब किया आपही चलेगा का यह यह पहलाyard कर चालू हो गया जिसको स्टा बोलते हैं ह। अक यह डेल्टा हो गयाो अब इसकी आप लोग हर्कत देखेगा ग Soo घ्रक्ष देखाएंगे ने डिंस तो बीडियो जया दा समय बनाने का मेरा कोई मकसद नहीं है लेकिन आप लोगों को समझाना मेरा मकसद अप लोग जिब हमारा वीडियो गऊर से देखेंगे और थोड़ा हमें टाइम देंगे, यानि वीडियो देखने का आप लोग टाइम देंगे, तो आप लोग इस समझ में आएगा, नहीं ज्यादा अपने में भासट आप लोगों को नहीं सुनाना चाहता हूं, और ये वीडियो हमारा अच्छा लगे, तो एक लाईक जरूर करें, और कमेंट में य देखिएगा यह देखिए आवज क्या करने लगा यह देखिए हमारा बंद हो गया यही दिक्कत आती है तो दोस्तों इसी प्रकास से हम आप लोगों को बताते हैं कि वीडियो पूरा देखिए यानि कहां से दिक्कत है क्या फाल्ट है यह आप फाल्ट नहीं समझ पाएंगे तो बनाएंगे क्या यह दिमाल लिया यह चुटकियों का काम है जितने देर आप लोगों को भासर दे रहें इतना समय बनाने में नहीं लगेगा तो दोस्तों जड़ा देर न लेते हुए हम चलते हैं काम की तरफ आप लोग देखिएगा इसमें क्या दिक्कत आती है तो सब एक एक बात हमारी गवर से सुनिएगा लाइट का कोई भरोसा नहीं कितने समय आ जाए तो सबसे पहले हम कट आउट निकाल लेते हैं उसके बाद में हम इस्टार्टर को खोलते हैं तब आप लोगों को बताएंगे तो दोस्तों हमने निकाल लिया कट आउट अब इस इस्टार्टर का अन्बॉक्सिंग करते हैं इसमें आपको सिर्फ यह सेटिंग कर देना है और आपका स्टार्टर सही काम करने लगेगा यह देखिए हमारा राई स्टार्टर यह आपके मोटर के कनेक्शन हो गए यह मोटर के कनेक्शन हो गए यह वले बीच वले और यह हमारे हो गए लाइट के इसमें सिर्फ आपको क्या करना है थोड़ा सा हमें रिले बढ़ा देना है यदो रिले हमारा डाउन हो जाता है तभी ये दिक्कत आती है तो रिले आपको हम दिखा दे हैं कहां पर रिले होता है इसको हम बोलते हैं रिले इसकी यह देखे पत्ती डीली होती है लेकिन दोस्तों इसमें टाइट है यहीं से दिक्कत आती है तो हम इस थोड़े यह जो हमारी लगा होता है रिगुलेटर रिले के उपर इसको हम एक चूरी बढ़ा देंगे यहां से दोस्तों हमारा फुल है जब यहां से फुल होता है तो हम क्या करते हैं तब इसके लिए एक छोटा सा स्कूरू यह देखे पास में लगा होता है इसको हम थोड़ा टाइट कर लेते हैं एक चूरी इसको टाइट कर लिया उसके बाद में यह देखे हमारी ओवरलूट पत्तिया होती है यह ओवरलूट पत्तिया जो होती है यही जब हमारा यह heat करने लगता है जब ज्यादा load परने लगता है तो इसको इधर को ठेल देती है यह जो plastic की एक हड़ी यही लगी होती है यह ऐसे हो जाता है तो यह हमारी चिलिया उठी जाती है और यह चिलिया उठने के बाद में ही यह बंद हो जाता है तो दोस्तों हमने इसको tight कर लिया यानि कहने का मतलब हमारा सही हो चुका है अब हम लगा करके चला करके आप लोगों को दिखाते है तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको अपने starter को सही कर लेना है अब हमने लगा लिया है cutout और यह देखे आटो लगा हुआ है अब हम आटो से start करेंगे चला करके आप लोगों को दिखाते हैं यह देखे हमने दबा दिया आटा आटो और अभी यह चल जाएगा तीन जा बाद यह देखे चल गया यह देखे मेंटेन हो गया चलने लगा अब हमारा चल रहा है और इसको हम चला दिये हैं और आप लोगों को दिखा दें पानी इसका यह देखे पानी कितना मस्त दे रहा है यह देखे पानी बढ़िया है और सब कुछ सही है तो दोस्तों आप लोग इसी तरीके से हमारी सपोर्ट करते रहें आप लोग इसी तरीके से हमारा मनोबल बढ़ाते रहें तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही फिल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाव बाई